नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं टेंथ ऑफ अगस्त 2024 के बारे में। 10 अगस्त 2024 का ये दिन आप सभी के लिए क्या कुछ लेकर के आ रहा है, कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कैसे आप आज के इस दिन को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सी राशि, नंबर और अल्फ़ाबेट के लिए दिन बहुत ज़्यादा खास है। राशियों में आज के दिन में सिंह राशि, कन्या राशि, धनु राशि और कुंभ राशि के लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। नंबर्स में देखा जाए नंबर चार, नंबर पाँच, नंबर आठ और नंबर नौ के लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अल्फ़ाबेट्स में देखा जाए तो अल्फ़ाबेट्स में B, E, H, M, N, P, R और टी आप सभी के लिए आज का दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। अब बात कर लेते हैं बर्थडेज के बारे में। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साल रहेगा। आने वाले साल में आप सभी को थोड़े से चैलेंजेस फेस करने को देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ करियर में थोड़ा सा स्ट्रगल देखने को मिलेगा। इस तरह के योग बनते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सभी करियर पर पूरी तरह से फोकस करेंगे और अपने हर काम को अच्छे से करने का प्रयास करेंगे ताकि आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी ना देखने को मिले और एक बहुत अच्छे स्केल पे आप अपने साल को एंजॉय करते हुए नजर आएं। अब बात कर लेते हैं कौन सा एंजल नंबर आज के दिन के लिए बहुत ज़्यादा खास है। एक ऐसा नंबर जो आपके दिन को बनाता है, जो आपके दिन की एनर्जी को बनाता है और आपको पॉजिटिविटी की तरफ जाने में आपकी मदद करता है। आज के दिन में जो एंजल नंबर रहेगा ये आपका रहेगा nine six five five five. ये बहुत बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नंबर है, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव नंबर है। और आज के दिन में जब भी आप इस नंबर को रिकॉल करेंगे आपको दो चीज़ों को अपने दिमाग में ज़रूर रखना है। The first and the most important thing, अपने करियर में ग्रोथ के बारे में सोचिए, अपने करियर में प्रमोशन के बारे में सोचिए। And the second important thing, आप सभी आज के दिन में पारिवारिक रिश्ते बनाने के बारे में सोचिए। इस एंजल नंबर के साथ जब आप ये दोनों चीज़ें सोचेंगे तो डेफिनेटली आपका पारिवारिक रिश्ते भी मजबूत होते हुए नजर आएंगे और आपकी करियर में ग्रोथ भी आपको देखने को मिल जाएगी। इस तरह की योग यहाँ पर बनते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी आज इस छोटे से एंजल नंबर से अपना काम करते हुए नजर आएंगे।
आज के दिन में जो अफर्मेशन आपको बोलना है ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव है। आपको आज के दिन में सिर्फ इतना सा बोलना है, I am ready to achieve new things, new goals, new aims और new success in my life. जो भी आपका मन करे आप इस जगह पर ऐड कर सकते हैं और अपनी लाइफ के लिए बोल सकते हैं, यह आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज़ आज के दिन में खास रहेंगी इसको भी थोड़ा सा समझ लेते हैं और आज के दिन का ऑरा कैसा है इसको भी थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि घर के बड़ों के साथ या घर के छोटों के साथ आपकी कोई अनबन हो जाती है किसी बात पर और उसके बाद आपका ईगो आ जाता है और आप सॉरी नहीं स्वीकारते या आप झुकना पसंद नहीं करते, और यही सबसे बड़ी गलती होती है जिसकी वजह से रिश्तों में काफ़ी ज़्यादा परेशानियां आना शुरू हो जाती हैं। आज के दिन में आप सभी को एक महत्वपूर्ण चीज़ जो करनी है वो है झुकना है। मतलब कि अगर आपके सॉरी बोलने से, अगर आपके सॉरी फील करने से कोई स्थिति अगर सुधर रही हो, कोई चीज़ अगर सॉल्व हो रही हो, पुराने रिश्ते जो बिगड़े हुए हैं खाली एक सॉरी मात्र से ठीक हो जाएं, तो मैं आपको कहूँगा कि आज का दिन आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आप थोड़ा सा प्रयास करेंगे तो आपको डेफिनेटली अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे एंड किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी आपको देखने को नहीं मिलेगी। इस वजह से ये दिन और ये समय और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके अलावा देखा जाए यहाँ पे तो आज के दिन में एक और महत्वपूर्ण चीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज सेहत में आपको कहाँ कहाँ ध्यान रखना है ये आप नोट कर लीजिएगा प्लीज़। आज आंखों में जलन किसी तरह से अगर महसूस होती है तो आपको परेशानी हो सकती है, तो मेक श्योर कि दिन में दो बार ठंडे पानी से आंखों को थोड़ा सा साफ करिएगा ताकि आपको किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। आज ओवर थिंकिंग की वजह से आपको परेशानी हो सकती है, आज बिल्कुल भी ओवर थिंकिंग नहीं करनी है, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखना है। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़, आज के दिन में गाड़ी चलाते समय सावधानी रखनी है ताकि किसी भी तरह की कोई चोट खरोच ना लग जाए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आज आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेंगी? वैदिक उपाय में सबसे पहले आज आपको जो करना है वो है आज सुबह-सुबह जिस पानी से स्नान करते हैं उस पानी में थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल मिला दीजिए और स्नान कर लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में सुबह उठने के पश्चात, नहाने के पश्चात सूर्यदेव को जल जरूर अर्पित करें। ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए सूर्यदेव को जल चढ़ाइए, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसी के साथ साथ आज के दिन में एक और विशेष चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, वो आप कर लीजिएगा जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज आपको लेना है एक कपूर और दो लौंग।
अगर आपके ऊपर कोई नज़र लग रही है, अगर आपको लगता है कि कोई नज़र लगी हुई है जिसकी वजह से परेशानी हो रही है, आप चुटकी पर नमक भी ऐड कर दीजिएगा। कपूर, लौंग और नमक का मिश्रण अपने सीधे हाथ में लेकर के अपने ऊपर से सेवन टाइम्स एंटी क्लॉकवाइज घुमा करके आप सभी क्या कर दीजिएगा, इसे फ्लश कर दीजिएगा और या फिर कपूर और लौंग को जला दीजिएगा और नमक को आप फ्लश कर सकते हैं, ये भी आप कर सकते हैं, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। किसी भी तरह की नकारात्मकता अगर आपके आसपास है तो वो भी आपसे दूर होते हुए नजर आएगी और आपको अच्छे रिजल्ट यहाँ पर मिलते हुए ज़रूर नजर आएंगे। सावन का महीना चल रहा है, अगर आज भगवान शिव जी की आराधना कर पाएँ, ओम नमः शिवाय का जाप कर पाएँ तो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और आज के दिन में अगर आप शिव जी के मंदिर जाते हैं तो एक सरसों के तेल का दिया शिव जी के मंदिर में आप ज़रूर लगा दीजिए, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। और साथ ही साथ आपको अपने घर के आसपास अगर कोई पीपल का पेड़ है तो वहाँ पर भी एक सरसों के तेल का दिया ज़रूर लगा देना चाहिए, ये आपके लिए वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा मददगार रहेगा। इसी के साथ साथ शाम के समय में सूर्यास्त के बाद अगर आप किसी डॉग को कुछ खाने के लिए दे देते हैं आज, तो वो भी आपके लिए पॉजिटिव है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। आज गोल्डन विश टाइम की यहाँ पर बात करें, सबसे महत्वपूर्ण समय जो आज के दिन में रहेगा ये आपका रहेगा चार बजकर पंद्रह मिनट, फोर फिफ्टीन से लेकर के फाइव थर्टी तक का समय, पाँच बजकर तीस मिनट शाम का समय मैं आपको बता रहा हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण समय है। इस समय के दौरान में आप कोई भी ज़रूरी काम कर सकते हैं, आपको अच्छे परिणाम ज़रूर देखने को मिलेंगे। इसी के साथ साथ आज के दिन में कलर कॉम्बिनेशंस की यहाँ पर बात करें तो जो सबसे ज़्यादा पॉजिटिव कलर आज आपके लिए रहेगा ये है आपका ब्लू कलर। ब्लू कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और स्पेशली रेड एंड ब्लू का कॉम्बिनेशन आज के दिन में काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देता हुआ नजर आएगा। तो अगर आप कहीं पर भी जाते हैं, आप इन दोनों में से कोई भी एक कलर कॉम्बिनेशन यूज़ कर सकते हैं, आपको फ़ायदा मिल जाएगा और आपके काम आसानी से बनते हुए नजर आएंगे। उम्मीद करता हूँ आज का दिन आपके लिए अच्छा जाए और किसी भी तरह की कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको ना देखने को मिले। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।